वेल्कम बेक टू माई चैनल, स्वागत है आपका महालक्ष मेरी अलकी जन्मे आज हम बनाएंगे बेकरी स्टाइल, बहुत ही सॉफ्ट, माउथ मेल्टिंग, कोकोनट कुकीज की रेसिपी जो बहुत ही आसानी से मिंटो में घर में रखे सामानों से बन करके तैयार हो जाता है तो आईए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं इधर देखें मैंने लिया है एक मिक्सिंग बॉल और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच खी आप बटर का भी यूज कर सकते हैं खी या बटर लिक्विड फॉर्म में नहीं यूज करना है हमें सॉलिड होना चाहिए अगर लिक्विड फॉर्म में है तो उसको फ्रीज में रखते हैं थोड़ी देर फिर यूज करें इसको हम विस्कर कर लेंगे एक विस्कर की मदद से और अभी डाल देंगे हाप कप के जितना पाउडर सुगर इसको मिक्स करने के बाद हम कम से कम दस मिनट तक इसको फेटेंगे बहुत ही अच्छे से जब तक ये फोम के फाम में नहीं आ जाए एकदम लाइट हो जाएगा ये फेटने से फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ये देखिए अभी फोम में आने लगा है इसको फेटना बहुत जरूरी है तब ही हमारा कुकीज एकदम सॉफ्ट बनके तयार होगा और अभी डाल देंगे एक कप की जितना मैदा इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे अभी लिया है एक स्पून और उससे अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी डाल देंगे एक कप के जितना कोकोनेट पाउडर बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी डाल दिया है हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर वन फोर टी स्पून डाला है बेकिंग सोडा और थोड़ी सी इलाइची पाउडर हाफ टी स्पून के जितना इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और अभी डाल दिया है दो टेबल स्पून के जितना नार्मल टेंपरेचर का दूद्थ दूट डालने के बाद हमको बस मिक्स करना है अच्छे से और इकठा करना है डो को इसको आटे के जितना जैसा गूदना नहीं है बस इकठा हो जाए और एक डो के जैसा दिखने लगे अभी डो रेडी हो गया है मेजर्मेंट के लिए लिया है मैंने एक प्लास्टिक का स्पून सारे कुकीज एक साइज के बने इसके लिए यह देखें हलका सा प्रेस करेंगे बस ऐसे ही हम सारे कुकीज को सेप दे देंगे यह देखें मैंने दे दिया है सेप और अभी इसके उपरी हिस्से में लगा लेंगे कोकोनट पाउडर और अभी लिया है एक प्लेट बटर पेपर इसको ग्रीस कर लिया है घी से अगर आपके पास बटर पेपर नहीं हो तो आप कोई भी पेपर लीजिए न्यूस पेपर को छोड़ करके और उस पर घी या आयल लगा दीजिए सेम काम करता है इसके उपर रख दिया है सारी कूपीज को और इधर गरम कर लिया है एक पैन और उसमें रख दिया है एक स्टैंड इस्टेंड नाँ हो तो आप एक छोटी सी कटोरी भी रख सकते हैं और उस पे रख दिया है ये प्लेट बेक करने के लिए कवर कर देंगे और 25 से 30 मिनट तक इसको बेक होने देंगे अभी हो गये 25 से 30 मिनट कुकीज बेक हो गये देखिए बहुत सुन्दर सा कलर आ गया है अभी ये बहुत गरम है इसको गैस के उपर से उतार लिया है इसको ठंडा होने देंगे और अभी थंडा हो चुका है कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग बहुती टेस्टी बहुती सॉप्ट मुह में घुल जाने वाले कुकीस तयार हो गए हैं कोकोनट के आप इसको एक बाद जरूर ट्राइ करिए बहुती टेस्टी बन कर के तयार होते हैं ये कुकीस रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के सब्सक्राइब